हेलो फ्रेंक्स वेलकूम तो माई यूट्यूब चैनल सरसुदी कॉमर्स का कैट भी तो आज हूं करने वाले हैं क्लास प्लस न की बिजनस टेडिस का चेप्टर नमेर 25 जिसका नेम है इंटरनेशनल ट्रेड अब इंटरनेशनल ट्रेड क्या होता है आज हम इस चेप्टर के ब , बिजसेड़ का अघए अगरर आपको कोई भी टापिक समझ रहा हो वह क्लास प्लस न की बिजना स्टेडिस का तो आप समझ सकते हैं अब आई से कोई भी तो संबग सकते हैं बात आते हैं इंटर्डेशनली ट्रेड अब उन्तरेशनलल का मतलब क्या होता है कि जब दो देशों के बीच में कोई ट्रेड रहा है यानि कि कोई समान अपने देश से दूसरे देश में बेज रहे हैं अब कोई वे country जो है इतनी capable नहीं होती कि वो सभी goods का production जो है वो अपने ही country में कर सके उसको किसी ना किसी country की तो ज़रूरत होती ही है ठीक है अब हर country में सारा समान available नहीं होता उसको कहीं ना करी से कुछ ना कुछ समान मंगवाना ही पड़ता है जैसे इंडिया है अब इंडिया को भी Осसु आरशना झो रूसरी देशों से मंगवाना पड़ता है कोई दूसरा देश जिसके पास वह वारे चीजये नहीं है जो हमारे इंडिया में available है वहां से क्या होती है और आगरा वार कोई समान जो है covenant eu nne है निष्ट को फुल्फिल किया जाला है फिद भी वह समान एक्स्ट्रा है हमारे पास इकने नेशनल बिसॉर्स है कि आप और में समान कर सके तो अब हम समान को क्या करेंगी दूसरे देशों में उसको जुरुरत है तो दूसरे देशों में export कर देगी तो यह सब बैसिकल जिसम दो कंट्रीज के पार्टिस्पेशन होगी नेक्स है लेंग्वेज डिफरेंस अब देखो कि हमारे इंडिया में क्या बोले जाती है अगर हम मालों कर रहे हैं किसे तो उसके लिए हमें इंग्लिश भी आने चाहिए तो लेंग्वेज डिफरेंस रहता ही है जिस पर देश के साथ हम अपना प्रेड कर रहे हैं उस देश के हमें लेंग्वेज अच्छे से आनी चाहिए तभी हो सकता है प्रेड नेक्स से कंपरिटिव मोर इस अब दूसरे सब्सक्राइब का कई बार सही एस्टिबेट नहीं पता चलता कि कहीं बार कुछ टेकनोलोजी जो है चेंज होती रहती है तो इसे तरीके से हमारे देश की कंपरिशन में दूसरे देशों के साथ अगर हम बिजन्स कर रहे हैं तो वहां पर जाधा रिस्क होता है नेक्स्ट थे सब्सक्राइब का रहे हैं धैसे के साथ उरह कोई थैपने करेंगे छाए हम्मिए क्षा ओटेशन में इसक्ति ही घृट्डाइश एंस मेक्सिमम यूतियन होता है मैक्सिमम टुनाइज़िशन कैसे होता है जितने हमारे पास नेशनलक Kr 42 है वह अगर मन पास मार नेकम कोई टेखनीक एवेलेबल है तो हमारे पास अगर टेखनी एवेलेबल है च olması समान को सस्केरामों में मवादब सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें किस तरह की तरीके से किया चाहिए इंडस्री vaccinal candle को अब मालनों कि हमें कोई भी टेक्मोलजी दूसरे देश से अपने देश में लेके आलिये तो हम उसको इजली इंट्रनेशनल ट्रेड के थूर एक आ सकते हैं कि कोई मशीनरी चाहिए किसी चीज़ का प्रड़क्शन करने के लिए उसके लिए हमें मशीन दूसरे देशों से चाहिए वह मीज़नी भंगा सकते हैं यहाँ पर रिजली इसका प्रड़क्शन जो कर सकते हैं इससे industrialization को भी benefit होता है गड़ावा मिलता है नेक्स से benefit of large scale production अब देखो कि अगर हमारे पास production करने की capacity है और अगर हम large scale पे अगर हमने सोचने की हमें समान के export भी करना है अब export करने के हमारे पास काफी सारी फायदे होते हैं government भी हमें काफी सारी incentives देती हैं तो अगर हम large scale पे अगर हम production करते हैं तो हमें काफी सारी बच्टे भी मिलती है जितनी जादा अगर हम production करते हैं उतनी ही जादा जो है per unit cost जब हो में कम पढ़ती है तो इस तरीके से हमारे पास यह benefit है नेक्स है check one monopoly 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 का मजब क्या है एक अधिकार कोई भी stop it नहीं कर सकता यानि कि कोई यह नहीं कह सकता कि यह तो पूरे इंडिया में समान सिरफ मेरी ही दुकान से मिलेगा अब अगर वो नहीं देता तो ठीक है ना दे हम दूसरे देश से को समान जो इजिली मंगवा सकते है इसमें आज तो कोई दिखते हैं नेक्स है offering in difficulty अगर कोई समान हमारे पास available नहीं है हमारे कंट्री में तो हम दूसरे अगर हमारे पास कोई संकट आ गया जैसे हमारे मालों हमारे देश के उपर तो हम कोई भी समान जो इजिली मंगवा सकते हैं अब देखो कि अगर हम एक्सपोर्ट करते हैं तो वह अपनी करेंसी में अब हमारे पास क्या आता है वह उस देश की करेंसी जो हमारे देश में आती है ठीक है में एस्टबरिशमेंट ओफ इंटरनेशन कोपरेशन देश में जो और नई डेशों काफी बढ़ता है लोग देशों का आपस सायोग से काम करते हैं नेक्स से less cost due to the use of modern technique अब देखो कि अब हमें पता है कि हमें अपने समान का दूसरे देशों भी क्या करने है एक्सपोर्ट करते हैं तो नही नहीं टेखनीक्स का यूज करते हैं ठीक है अब नहीं नहीं टेखनीक्स का यूज करेंगे वो quality के उपर भी घ्यान देगे तो समान ही हमें बना के जून है वो देखें अब यह देखो modern technique का यूज करने से अगर हम नहीं नहीं टेखनीक्स को यूज करते हैं तो हमारे पास cost भी क्या आती है कम आती है तो यह nature और इंपोर्टेस हमारी हो गई है अब next आता है हमारे पास scope of international business ठीक है अब scope of international business में सबसे प कर सकते हैं export भी कर सकते हैं यानि कि import के साथ की साथ हमने क्या कर दिया अगे further export कर लिया ठीक है इसी तरीके से services भी इसके इंदर आती है production इसके अंदर क्या होता है कि जो हमें माल जो अर्रो मेटीर जो है जो दूसरे देशों से हमें सस्ता मिलता है वह हम अक्डे देश पे पहले क्या कर लेते हैं इंपोर्ट कर लेते हैं और फिर जो फिरीज बूड्स बन जाती है जो अच्छी quality गी वह हम फिर दूसरे देशों करती है और अगर फॉरण से कोई आके किसी दूसरी कंपनी में कोई investment करता उसको कहते हैं portfolio investment ठीक है नेक्स है complexity इंप्लेक्सिटी यानि कि क्या क्ने difficulties आती है हमारी को next है फॉस्ट है जो है language difference अब language difference अब देखो कहीं बार जो है language का भी काफी barrier हो जाता है किसी को language नहीं समझ मे आती जब हम import export करते हैं international trade करते हैं तो more risk इसके इंदर रहते हैं कही बार हमें demand का इतना नहीं पता चल पाता कि कितनी demand है क्या लोग जाते हैं क्या लोग नहीं चाहते हैं कि कही बार हमें कुछ नहीं समझ में आता तो हमी इसके इंदर risk factor जो हो जाद होता है next government control government का भी काफी सारी difficulties government भी कर देती है इसके इंदर प्रेंस अब डिफ्रेंस इन लोग अपने ही देश के लोग समझने मुश्किल है अब दूसरे देशों के लोग यानि की कानून अगर समझते हैं तो बहुत ही जादा difficulty उसके इंदर आती है हमी सारे rules का पता होना चाहिए करी हम कुछ अब हमें information चाहिए होती है foreign trader के बारे में कि हावी foreign की वेपारी किस तरीके से dealing करते हैं क्या करते हैं किस तरीके से वो लोगों के demands के बारे में बता लगाते हैं तो यानि कि सारी difficulties इसके अदर आ जाती है कोई भी information बताते राजी नहीं होता next ए custom duty वगयरा अगर मालों कि हम अ आपके तरीके international trade करनेगे फॉर्स आता है हमारे पास contract manufacturing इसके एक country ऐसी होती है यानि कि export होती है उसका काम होता है marketing का कि वो कोई भी goods वो easily sale कर लिए एक country में कोई company ऐसी है कि हामें वो उसको production करना अच्छी तरीके से आता है अच्छी quality का production करती है लेकिन उसको marketing में दिक्कत आजाती है तो तोनों country जो है आपस में contract कर लेकर चल तू बना दियो और मैं तरह समाज और वो sale कर दूंगा बदले में आपस में contract में कुछ ना कुछ अपना ले लेते हैं इसके बाद हमारे पास licensing आता है licensing में क्या होता है कि एक country की जो एक company है कि क्या करती है वो further दूसरे person वो एक license दे देती है यानि कि copyright दे देती है अपना patent trademark यूज करने के लिए देती है वो कहती है कि जतनी दे से लोगी उसके basis पर मैं आपना commission ले लोगा commission यानि के remuneration की form में अपना as a salary वगयरा कुछ भी जो है वो मैं तरसे ले लोगा तो इस तरीके से पेमेंट जो अपनी receive कर लेता है बहुतने कई बार कुछ rate भी fix कर दी होती है इसके उपर कि इससे जादा आप priority या fees के तोर पे नहीं ले सकते हैं इसे तरीके से हमारे पास franchise है joint venture है कि दो या दो से जादा companies जो है वो आपस में dealing कर लेती है कि हाँ भी आदा आदा profit से मिलके मांग लेगे तो इस तरीके से किसी तरीके से हम क्या पर सकते हैं कि business कर सकते हैं international trade में अब अपना participation दर सकते हैं तो यहां पे जो हमारा chapter number 25 है यहीं पे complete होता है next video session में आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजी वीडियो को लाइक कर दीजेए और बैल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजेगा ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो का notification मिलता है और प्लीज अगर आपको वीडियो अची रगी हो तो चैनल को अगर आपको स्क्रीशोट ले रहा है तो आपको स्क्रीशोट ले सकते हैं